आर्मी के हमारे साथ जुड़ गए हैं, मेजर जनरल ए के सिवाच साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। मैं आपके साथ जनरल शुरुआत करना चाहती हूं क्योंकि जो तस्वीर अब हम देख रहे हैं, एक तरफ ये कोशिश हो रही है कि पुतिन पर दबाव बनाया जाए। जनरल प्रसाद, दबाव बनेगा या फिर ये उकसाना साबित हो जाएगा? और जो रूसी आर्मी कीव में इस वक्त फंसी हुई दिखाई दे रही है, उस पर आपकी क्या राय है जनरल प्रसाद?
देखिए, दबाव तो तब बनेगा जब आज की मीटिंग के बाद कोई पुख्ता बात निकलेगी। आज की जो मीटिंग हो रही है वहां पे अमेरिकन प्रेसिडेंट भी आए हुए हैं, सब यूरोपियन लीडर्स हैं, जी सेवन की बात हो रही है, यूरोपियन यूनियन की बात हो रही है, NATO के अध्यक्ष वहां सब बैठे हैं, उनकी बातचीत हो रही है। इसके अंत में क्या नतीजा निकलता है उस पर निर्भर करेगा कि इस पर युद्ध का क्या डायरेक्ट असर पड़ रहा है। अगर इसका युद्ध पर असर वो पड़ा जो कि आज तक पड़ता चला रहा था पिछले तीस दिन से कि हम इसको और हथियार देंगे, इनको और हम पैसा भेजेंगे, इनकी और हम बाहर से हौसला अफजाई करेंगे, इनके रिफ्यूजीज को हम देखभाल करेंगे, इस किस्म की बातें आती हैं। हम अपनी बॉर्डर स्टेट्स जो है यूरोपियन यूनियन की उनको और स्ट्रांग बनाएंगे, इस किस्म की बातें आती हैं, तो पुतिन पर इसका कोई असर पड़ने वाला नहीं है। पुतिन अपने लक्ष्य पर चलते रहेंगे। लेकिन अगर इस बैठक के बाद कुछ ऐसी बात निकली जिससे कि ये लगने लगे कि बूट्स इन ग्राउंड यूक्रेन के अंदर जाने वाले हैं, कुछ सेना जाने वाली है, या नाटो फोर्सेस किसी और फ्रंट को खोलेंगी या किसी और जगह कोई हरकत करके इनको दबाव डालेंगी, तो हो सकता है कि उसका जवाब रशिया देना शुरू कर दे। लेकिन मुझे ऐसी संभावना नजर नहीं आती कि कोई ऐसा डिसीजन होगा जिससे कि ये ट्रुप्स को कमिट करेंगे, जिससे ये कि इफेक्टिवली रशिया को एंगेज करेंगे मिलिट्री मैनर में। इकोनॉमिक सैंक्शंस अवश्य निकलेंगी और कुछ करेंगे और दबाव डालने की कोशिश करेंगे, बॉर्डर एरियाज में हथियार और भेज देंगे, अपनी ट्रुप्स को तगड़ा बनाएंगे, नाटो को दिखाएंगे कि नाटो दिन पे दिन स्ट्रांग हो रहा है। उन सब चीज़ों पे रशिया निगाह रखेगा लेकिन हरकत कुछ नहीं करेगा। इसी तरह से जो डेटरेंस उसकी वैल्यू है, जैसे न्यूक्लियर डेटरेंस है, उसको अपग्रेड करेगा, जिस तरह से उसने ऑलरेडी एक अपग्रेडेशन का फेज वन दिखा दिया है, जिसमें उसने कहा है कि न्यूक्लियर वेपन्स की भी बा, बातचीत हो सकती है, nuclear use of nuclear weapons is also possible. उसने अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी को जो उसको एक स्टेप और ऊपर कर दिया है। These are all part of nuclear deterrence. ये न्यूक्लियर इस्तेमाल की बात कतई ना की जाए, ना मैं करना चाहता हूं, ना विश्व में इसकी बात कोई करना चाहेगा। Mutual nuclear weapons are weapons of mass destruction, यानी कि it is absolutely mutual destruction certified. तो इसमें दुश्मन वर्ल्ड में कोई नहीं जाना चाहेगा। इस समय आप देखिए वर्ल्ड की ऑब्जेक्टिव क्या है। वर्ल्ड की ऑब्जेक्टिव है इकोनॉमी को इंप्रूव करना। ये जो हथियार बिक रहे हैं इससे लोगों की इकोनॉमी बढ़ रही है, तेल के दाम बढ़ रहे हैं, सब जगह जो युद्ध हो रहा है basically it is for economic reasons. तो इकोनॉमिक रीजंस पे युद्ध चलता रहेगा। अब आ, आगे यूक्रेन में इनको कब सक्सेस मिलेगी, कितनी सक्सेस मिलेगी, वो तो टाइम ही बता सकता है कि रशिया की स्ट्रैटेजी किस तरह से बदली जा रही है, किस तरह से लॉजिस्टिक्स को इंप्रूव किया जा रहा है, किस तरह से वो बातचीत बढ़ती अगर होती है यूक्रेन और रशिया के बीच में।
लेकिन आज की जो बात आपने पूछी मुझसे, वो तो मैंने आपको सब बिल्कुल क्लियर लफ्जों में बता दी।